किसान भाइयों नमस्कार। किसान भाइयों आज हम आए हैं अपने ही गांव में अपने चाचा जी के पास में और ये दो साल से जो है लगभग सह फसली में फसल ले रहे हैं तो थोड़ी सी जानकारी इनसे लेंगे पहले थोड़ा सा परिचय लेंगे। नमस्कार जी।
नमस्कार।
चाचा जी थोड़ा सा एक छोटा सा परिचय करवा दो।
अच्छा जी, मैं ललित कुमार किसानी ही करता हूँ और ये मैं दो साल से इसे प्रोजेक्ट को तैयार कर रहा है, एक तरह से मुझे बेनिफिट मिल रहा।
जी। जी। तो ये अपना मतलब गन्ना भी है और अपनी सरसों भी है।
हाँ इसमें इसमें पेडी काट के जो है मतलब इसमें सरसों भी बो दी और ये पेडी फूट आई इसमें अब।
जी। अच्छा अब मतलब पेड्डी की पेड्डी हो जाएगी और सरसों की सरसों हो जाएगी।
सरसों की सरसों हो जाएगी।
तो मतलब जैसा आपने ये इस तरीके से करी मुझे ऐसा लग रहा है जैसा और भाइयों की तो सरसों काफ़ी बड़ी होगी आपकी थोड़ी कम है। ये मील की वजह से थोड़ा लेट जैसे मील चले।
हाँ पचे हाँ मील की वजह से हुआ थोड़ा सा और जो है ये वैरायटी भी पछत्ती है।
हाँ जी। मतलब सरसों की जो वैरायटी है।
हाँ यो पछत्ती में आवे और यो भी मतलब लगभग ये एवरेज दे देगी।
मतलब यो मतलब पछेती में भी निकलेगी।
अगित्तियों की निकलेगी हाँ।
तो इस तरीके से करने से आपको क्या लाभ मिलेगा जी?
पर लाभ ये है कि मतलब डेढ़ गुना आमदनी बढ़ जाएगी।
डेढ़ गुना कैसे बढ़ जाएगी?
अगर बीस हज़ार रुपये बीघा हमारी ईख निकल रही है तो दस हज़ार रुपये बीघा हमारी सरसों भी निकल जाएगी।
अच्छा मतलब दस की सरसों होगी।
सरसों होगी बीस हज़ार की अगर बचत हमें ईख में हो रही है बीघे में तो सरसों की भी बचत जो है दस हज़ार की हमें पड़ जाएगी।
हाँ जी। दस की आपकी सरसों की पड़ जाएगी। तो मतलब जो अपना टोटल अपने सारे गन्ने का खर्चा है, बंधाई का, बुआई का, सब कुछ
सब बंधाई संधाई जो लागत है, जो लेबर पेवर का भी खर्चा, सब वो सह सह फसली जो है सब निकाल देगी।
सह फसली निकाल देगी और अपने घर का जो है प्योर तेल हो जाएगा।
तेल हो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल। तो आप अब जैसे मैं आपका देख रहा हूँ इधर जो है क्या तैयारी कर रहे हैं जी आप? ये गोबर की खाद भी डल रही गेहूँ।
यो इधर इधर गेहूँ बोएँगे।
तो आराम से डाल लेते खाद जब गेहूँ की कटाई होती है, अभी क्या जल्दी थी?
नहीं, इन दिनों में खाद गिरने के कई फ़ायदे हो। एक तो जब ईख में खाद डाल रहे हैं हम, जब कच्चा खाद दीमक का असर करे उसमें, उमस पैदा करता है, उमस पैदा करता है खेत में।
मतलब दीमक का असर मतलब भपका बना हुआ है तो उससे कुछ नुकसान हुआ है जी?
हाँ जी, नुकसान हो गया उससे, मतलब गन्ने की पैदावार पे भी फ़र्क पड़ा है, बढ़ोतरी पे भी, कीड़ा भी ज़्यादा पकड़ेगा।
ठीक।
और जो इस समय हम खाद घेरते हैं तो इससे जो भभका वो बनेगा, एक तो मौसम ठंडा है और ऊपर से उसे गेहूँ में ही होले जो होना हो, गेहूँ को ठंड ठंडी का मौसम रहे, पानी भी पाँच चार पानी आई जा, कुछ वो खेत में पुराना सा भी हो जाए इतने, कंपोस्ट कंपोस्ट टाइप हो जाए वो इतने।
अच्छा जी। हाँ जी हाँ जी। और तो मतलब जुताई में वो बढ़िया तो आ जा। ठीक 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 ठीक।
और जब ईख बोएँगे तो उसका बेनिफिट और भी ज़्यादा अच्छा मिलेगा।
मतलब और बढ़िया मिलेगा। तो मतलब इसमें साथ के साथ ही बहुत होता। तो इस बार गेहूँ की गेहूँ की कौन सी किस्म की बुआई कर रहे हैं जी?
तीन सौ तीन की करेंगे।
तीन सौ तीन की। अच्छी वैरायटी है।
अच्छी वैरायटी।
तो गिरता विरता भी नहीं हो।
नहीं,
बहुत बढ़िया। और गन्ने में कौन सा बीज बो रखा आपने इस बार?
ये अड़तीस है।
अड़तीस। इस बार तो बीमारी बहुत ज़्यादा है जी।
वो हमने कहीं स्प्रे करवा दी थी,
थोड़ी सी जान बच गई।
कीटनाशक की हाँ
बहुत जो खद्दर के क्षेत्र है वहाँ तो रेड रोट वगैरह लग के बेकार हो गया।
हाँ सब बेकार हो गया।
तो किसान भाइयों को कुछ जैसा आपके अपने पर्सनल तजुर्बे हैं उसके हिसाब से कुछ क्या जानकारी देना चाहोगे कि जो उस जानकारी को आपकी बात को मान के किसान भाई थोड़ा सा लाभ ले लें?
मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर किसान के पास ट्रंच विधि के लिए मतलब साधन नहीं है या इतनी ज़मीन नहीं है तो थोड़ी ज़मीन में भी थोड़े चौड़े खूड करके और उसे ब्यांत ज़्यादा ना करने दें।
जी। मतलब ब्याज जो है ज़्यादा ना करें।
ज़्यादा ना करने दें, उस वजह से गन्ना हमारा स्वस्थ भी होगा, लंबा भी होगा और मोटा भी होगा।
जी जी जी। मतलब उसकी क्वालिटी बनेगी।
क्वालिटी बनेगी उसकी।
बिल्कुल बिल्कुल।
अगर वो दो दिन खेत में छुला हुआ भी ज़्यादा पड़ा रहेगा तो तो भी उसका वज़न नहीं घटेगा।
जी। और अगर गन्ना बारीक होगा तो वो जल्दी सूख जाएगा।
और जो जल्दी सूख जाएगा और जो है मतलब उसका वेट बहुत जल्दी एकदम गिरेगा।
गिरेगा।
कटते ही गिरना शुरू हो जाएगा उसका वेट, मोटे गन्ने का वेट दो तीन दिन तक लगातार रुका रहेगा।
बहुत बढ़िया, आपने इतनी अच्छी जानकारी दी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। किसान भाइयों, जैसे चाचा जी कर रहे हैं खेती तो ये कई साल से ही आजमा रहे हैं। आज जो है मेरा मन था यहाँ पर आने का तो मैं थोड़ा समय लगा, मैं आया, देख सकते हैं गन्ने का गन्ना कितना बढ़िया हो रहा है और सरसों की सरसों होगी। तो अगर आप इस तरह का फसल चक्र आजमाना चाह रहे हैं, ये करना चाह रहे हैं तो आप प्रैक्टिकल के तौर पर अगले साल से ये काम ज़रूर करें। नमस्कार।